नमस्कार दोस्तो मैं अमित कुमार स्वागत करता हूँ अब सभी का एक बार फिर से अपने यूटूब चैनल रेरफेक्ट्स में दोस्तो आज हम बात करेंगे भारती सम्विधान के बारे में कुछ रोचक तथ्योगी जी हाँ देश में सबसे उचापत भारती सम्विधान का ही है सरकार सुप्रीम कोड रष्ट पती परधान मंतरी कोई भी इससे उपर नहीं है सब इसके दाइरे में रहकर काम कर रहे हैं भारत का सम्विधान एक हाथ से लिखा गया दस्तावेज है नकी मसीन से इसे प्रेम बिहारी नारायन राय जादा ने अपने हाथ से इटेलिक स्टाइल में लिखा था और इसके हर पन्ने को सांती निकेतन के दो कलाकार वेवहार, राम मनोहर सिना और नंदलाल बोस ने अप से लंबा लिखित समिधान है, यह 25 भागों में बटा हुआ है, जिसमें 448 आर्टिकल्स और 12 सिडूल्स है, इसके अंग्रेजी संस्क्रण में कुल 117,379 सब्ध है, जिने लिखने में कुल 254 पे निब्स का इस्तमाल हुआ था, और 6 महिने का समय लगा था, इस पूर्य कारे परलगब 6.3 करोड रुपए खर्च हुए थे, समिधान के अंग्रेजी और हिंदी संस्क्रण की असली कोपी संसत भवन की लाइबरेरी में हिलियम के बॉक्स में रखी हुई है, समिधान बनाने के लिए पहली सबा 9 दिसंबर 1946 को बैठी थी, और इसे बनाने में 2 साल 11 महिन और 18 दिन लगे थी, डाक्टर राजंदर परसाद को समिधान सभा का देक्स चुना गया था, और डाक्टर भीम रावंबेडकर को इस कमेटी का चेर्मैन भी बनाया गया था, समिधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या 389 त्या की गई थी, जिन में 292 बिल्टिस प्रांतों क के परतिनिदी, चारचीफ करमिस्नर छेतर के परतिनिदी और तिराणवे देशी रियास्तों के परतिनिदी सामिल थे, ये संख्याबाद में घटकर 299 में रह गई, हैदराबाद अकेली एक ऐसी रियासत थी, जिसके परतिनिदी सम्विधान सभा में सामिल नहीं हुए थे, भारत का सम्विधान 26 नहुंबर 1949 को बनकर त्यार हो गया था, लेकिन अधिकारिक रूप से ये 26 जन्वरी 1950 को लागू हुआ था, और इसी दिन को हम गणतंतर दिवस के रूप में भी मनाते हैं, सम्विधान को लागू करने के लिए 26 जन्वरी का ही दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इस दिन पूर्ण सवराज दिवस की वर्सगाट थी, भारति सम्विधान को अंतिम रूप देने से पहले इसे चर्चा और बहस के लिए रखा गया था, और तब इसमें 2000 से भी अधिक स संसोधन किये गए थे, इंडियन कंस्टिटूशन पर सम्विधान सभा के 284 सदश्यों के हस्ताक्षर हैं, जिन में से 15 महिलाएं भी हैं, जाधातर सदश्यों ने अपने हस्ताक्षर अंग्रेजी में किये थे, और कुछ ने हिंदी में, अबूल कलाम आजाद ने अपने हस् 24 जनवर 1950 को सम्विधान लागू होने से दो दिन पहले जब संसद में इस पर हस्ताक्षर किये जा रहे थे, तो उससे में बारिस हो रही थी, और सम्विधान सभा के सदश्यों ने इसे सुप बताया था, यह सम्विधान सभा की अंतिम बैठक थी और इसी दिन सम्विधान स सम्विधान का पिता भी कहा जाता है, भारती सम्विधान दुनिया के दस अलग-अलग देशों से लिया गया है, इसलिए इसे उधार लिया हुआ बैग भी कहा जाता है, सम्विधान का मूल धाचा Government of India Act 1935 पर आधारित है, पंच वर्षी योजना का विचार सोवित संग से लिया गया, समाजिक आर्थिक अधिकार का विचार आयरलेंड से लिया गया, व्यापार और कॉमर्स के प्रावधान आश्ट्रेलिया के सम्विधान से लिया गया है, भारती सम्विधान में आपात कालेन प्रावधानों को जर्मनी से लिया गया है, भारत में जिस कानून के के बीच पावर का बटवारा कनाडा के समिधान से लिया गया है भारती समिधान की प्रस्तावना अमेरिका सवधान की प्रस्तावना से प्रेरित है अमेरिक की समिधान की प्रस्तावना और भारती समिधान की प्रस्तावना दोनों ही वीदा पीपल से सुरू होती है भारती समि पुरिव्ति और शिक्ष्य संबंध्य अधिकार समयधानिक उप्चारों का अधिकार दिल्चस्प बातिया की सुरुवात में संपत्थि का अधिकार भी एक मोली का दिकार था भारतीय सम्विधान के अनुच्छेद्ध 31 में कहा गया था कि किसी भी इंसान को उसके संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता है लेकिन समिधान 44 संसोधन में 1978 में इस अधिकार को हटा दिया गया भारत के राष्ट्य परतीक सारनाथ जिसमें सेर असोक चक्र सांड और घोड़े भी है को 26 जन्वरे 1950 को ही अपनाया गया था भारते समिधान की प्र 2017 में 42 संसोधन के माधम से जोड़ा गया था भारते समिधान के पहले अनुच्छेत के अनुषाद भारत सभी राजयो का एक संग है और ढक्टर हीमर्राव अंबेडकर ने ये सपश्ट किया था कि भारत एक संग है और किसी भी राजय को भारत से अलग होने का दिकार नहीं ह के लिए 26 नॉवंबर के दिन को सम्विधान दिवस के रूप में मनाय जाता है भारत के सम्विधान को दुनिया का सबसे बहत्रिन सम्विधान माना जाता है क्योंकि अभी तक हमारे समिधान में सिर्फ 102 संसोधन हुए हैं तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो आई होप आपको वीडियो जरूर पसंद आए होगी दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताके इसी तरह की और वीडियो आपको